है। टेस्ट नंबर थ्री के हमने पच्चीस क्वेश्चन कर लिए थे, बाकी के हमें आगे के क्वेश्चंस कंप्लीट करने हैं। आज हम कोशिश करेंगे कि पचास क्वेश्चन तक पूरा कंप्लीट कर लें टेस्ट नंबर थ्री का। ठीक है तो चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स से। ट्वेंटी सिक्स कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन Netra network for space objects tracking and analysis परियोजना के बारे में सही है। पहला है, सूर्य का अध्ययन करने वाला यह भारत का पहला मिशन है। दूसरा कहता है, यह एक सेंटीमीटर जितनी छोटी वस्तुओं को चिन्हित कर सकता है और पता लगा सकता है तथा सूचीबद्ध कर सकता है। तीसरा कथन कहता है कि यह एक सतत भारतीय मानव अंतरिक्ष अन्वेषण कार्यक्रम की नींव भी रखता है। और चौथा है, यह अंतरिक्ष में एक पूर्व सूचना प्रणाली, पूर्व चेतना प्रणाली को संदर्भित करता है। तो पहली चीज़ तो आप लोग जान लीजिए कि नेत्रा के संबंध में, नेत्रा यह एक जो है अंतरिक्ष में एक पूर्व चेतना प्रणाली है, तो हमारा ऑप्शन डी जो है सही हो जाता है। थोड़े से और अपनी इन्फॉर्मेशन को ऐड ऑन करते हैं। नेत्रा परियोजना जो है भारतीय उपग्रहों के लिए मलबे और अन्य खतरों का पता लगाने के लिए अंतरिक्ष में एक प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली है। परिचालन होने के बाद यह भारत को अन्य अंतरिक्ष शक्तियों की तरह स्पेस सिचुएशनल अवेयरनेस की क्षमता भी प्रदान करेगा। ठीक है, इसकी कार्य पद्धति इस तरह से है कि इसरो ने, पहली बात तो इसरो ने इसे जो है डेवलप किया हुआ है और इसमें बहुत सारी सुविधाएँ जो है विद्यमान है, जैसे कनेक्टेड रडार हो गया, टेलीस्कोप हो गया, डेटा प्रोसेसिंग यूनिट और नियंत्रण केंद्र इत्यादि चीज़ें जो है शामिल हैं। इसकी, इसका, इसके आकार की बात करें तो यह दस सेंटीमीटर जितना छोटा है और चौंतीस सौ किलोमीटर की सीमा तक लगभग दो हज़ार किलोमीटर के अंतरिक्ष कक्षा के बराबर वस्तुओं की खोज करके उन्हें सूचीबद्ध कर सकता है। ठीक है, यह हमारे अंतरिक्ष संपत्ति और बल गुणक की सुरक्षा के लिए महत्वपूर्ण आवश्यकता है। तो ठीक है, चलिए हमारा ऑप्शन इसका डी राइट हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन कहता है कि निम्नलिखित का मिलान कीजिए। यहाँ पे राजनीतिक दल दिए गए हैं और इनकी स्थापना वर्ष दी गई है। हमें बताना है कि इनमें से कौन सा जो है इसमें से कौन सा मिलान सत्य है। तो पहला है लखनऊ समझौता 1915 दिया हुआ, ये 1915 नहीं होकर के 1916 है। मुस्लिम लीग 1906, ये सही है। हिंदू महासभा 1915, ये बात सही है। यानी हमारा पहला गलत अगर होता है, दो और तीन सही होते हैं तो हमारा ऑप्शन ए जो है राइट आंसर हो जाता है। ठीक है, तो चलिए हम थोड़ा सा और अपनी इन्फॉर्मेशन को इन्हेंस करते हैं। दिसंबर 1916 का जो लखनऊ का समझौता था, इसमें कांग्रेस और मुस्लिम लीग, जिसमें यंग पार्टी द्वारा नियंत्रित किया गया था, इनके बीच एक तरह का समझौता था, जिसके तहत कांग्रेस ने अलग तरीके के जो भी समस्याएं थी, निर्वाचक मंडल था, उसको स्वीकार किया। इस समझौते ने नरमपंथियों और चरमपंथियों और मुस्लिम लीग के लिए एक संयुक्त राजनीतिक मंच भी प्रदान कर दिया था। और मुस्लिम लीग उन्नीस सौ छः में इसकी स्थापना हुई थी। तदुपरांत जो है इसे संयुक्त प्रांत स्थित मुस्लिम अभिजात वर्ग द्वारा ले जाया गया था, ले लिया गया था। 1940 के दशक में उपमहाद्वीप या पाकिस्तान के मुस्लिम बहुल क्षेत्रों के लिए स्वायत्तता की मांग करना शुरू कर दिया था। और हिंदू महासभा जो है, ये इसकी स्थापना 1915 में हुई थी। यह एक हिंदू पार्टी थी जो भारत, उत्तर भारत तक ही सीमित रही। इसका उद्देश्य हिंदुओं को जाति और संप्रदाय के विभाजन से परे हिंदू समाज के रूप में एकजुट करना था। इसमें मुस्लिम पहचान के विरोध में हिंदू पहचान को परिभाषित करने की मांग भी की गई थी। ठीक है, चलिए आगे क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट कहता है कि निम्नलिखित कथनों में कौन सा मेडागास्कर द्वीप के सबसे निकट है? ये छोटे छोटे आइलैंड्स हैं, Reunion island, Diego Garcia, Mauritius, Comoros. हमें बताना है कि मेडागास्कर जो आइलैंड है इसके सबसे पास वाला आइलैंड कौन सा है। तो मैंने आपको बताया था कि जो है मैप बेस्ड जितने भी क्वेश्चंस आते हैं इनको अगर आप आसानी से सॉल्व करना चाहते हैं तो इसके लिए आप लोग एक जो है शेड्यूल बना लीजिए कि डेली आपको जो है दस से पंद्रह मिनट जो है मैप देखना ही देखना है। तो आप डेली बेसिस पर आप देखोगे तो आप मैप को आसानी से जितने भी क्वेश्चंस बन बन सकते हैं उनको आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। क्योंकि मैप बेस्ड क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि आप एक दिन में बैठ करके उनको आप पढ़ाई उनको जो है रट नहीं सकते, क्योंकि ये चीज़ें जो है डेली बेसिस पर होने वाली हैं। अगर आप डेली बेसिस पे इन मैप को देखते रहेंगे, ऑब्जर्व करते रहेंगे, तो आप उसको अच्छे से ऑब्जर्वेंस अपनी बेहतर बना सकते हैं और इससे संबंधित जितने भी क्वेश्चंस आएंगे आप उनको आसानी से जो है सॉल्व कर सकते हैं। तो इसका आंसर जो है डी है, कोमोरोस इसके जो है सबसे नदी सबसे नज़दीक जो है मेडागास्कर द्वीप के समीप आइलैंड है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन कहता है कि बौद्ध और जैन ग्रंथों में निम्नलिखित में से किन महाजनपदों का उल्लेख किया गया है? कुरु, मल्ल, चेदि, शूरसेन, अवंती, काशी। ये छः के छः जितने भी महाजनपद दिए गए हैं ये बौद्ध और जैन ग्रंथों में उल्लेख उल्लेखित हैं। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन डी जो है इसका राइट आंसर हो जाता है। और भी जो है, पहली बात तो आप लोग जान लीजिए कि सोलह महाजनपद थे, तो इनमें से छः ही दिया गया, मैं दस और आपको बता देता हूँ। एक और था कौशल, अंग, मगध, वज्जी जिसे वृज भी बोला जाता था, वत्स जिसे वंशा भी बोला जाता था, पांचाल, मच्छ या मत्स्य, अश्मक, गांधार, कंबोज। ठीक है, ये दस के अलावा जो है ये छः भी हैं, तो टोटल सोलह हो जाते हैं। सोलह महाजनपद जो है शामिल थे बौद्ध और जैन ग्रंथों में जो उल्लेख किए गए हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number twenty question number thirty पे चलते हैं। इस पर कहता है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कि इनमें से कौन सा कथन सही है। पहला है तमिल महाकाव्य शिल्पाधिकारम सत्तनार द्वारा रचित था, और दूसरा कथन है पुराणों में केवल सृष्टि की रचना और सृष्टि की प्रक्रिया में सम्मिलित देवताओं के बारे में ही वर्णन किया गया है।
ठीक है, तो पहला कथन जो दिया गया है इसमें ये तमिल साहित्य के संबंध में, तमिल साहित्य महाकाव्य जो है शिल्पाधिकारम जो था इसकी रचना सत्यनारायण ने न करके इलांगो आदिगल ने की थी। ठीक है, तो पहला कथन हमारा गलत हो जाता है क्योंकि शिल्पाधिकारम की रचना इलांगो आदिगल ने की थी। और दूसरा है पुराणों में केवल सृष्टि की रचना और सृष्टि की प्रक्रिया में सम्मिलित देवताओं के बारे में वर्णन किया गया है। ये भी बात गलत है क्योंकि अधिकतर जो पुराण हैं उनमें जो है विष्णु, शिव, दुर्गा, पार्वती जैसे देवी देवताओं से जुड़ी कहानियाँ हैं। इनमें जो है इन देवी देवताओं की पूजी पूजा की विधियाँ भी दी गई हैं। इसके अतिरिक्त इसमें संसार की सृष्टि और राजाओं के बारे में दिया गया है। ठीक है, तो दूसरा भी कथन गलत हो जाता है क्योंकि इसमें देवी देवताओं के बारे में भी वर्णन किया गया है। अधिकतर पुराण जो है संस्कृत श्लोक में श्लोक में लिखे गए हैं, ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा। तो दोनों कथन गलत है तो हमारा ऑप्शन डी जो है इसका राइट आंसर हो जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये क्वेश्चन नंबर थर्टी वन कहता है कि हाइपरसोनिक मिसाइल तकनीक के संदर्भ में निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए और बताइए कि इनमें से कौन सा कथन सही है। पहला कथन कहता है कि हाइपरसोनिक मिसाइल प्रणाली के अंतर्गत कोई मिसाइल या आयुध कम से कम पाँच मैक की गति से उड़ान भरने के साथ साथ गैर गतिशील होते हैं। और दूसरा कथन है हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल ठोस ईंधन चालित गति वाले इंजन संचालित करते हैं जो इसके तहत लक्ष्य तक पहुंचने के बाद गति प्रदान करता है। तो पहली बात तो हाइपरसोनिक मिसाइल क्या होती है ये ये चीज़ जान लीजिए आप लोग। हाइपरसोनिक मिसाइल वे मिसाइल्स होती हैं जिनकी आयु क्षमता कम से कम, आयु क्षमता मतलब उनकी स्पीड जो है कम से कम फाइव मैक होती है। फाइव मैक ये जो है ध्वनि की एक तरीके की यूनिट है मैक। ठीक है, और एक यहाँ फाइव मैक का मतलब है कि ध्वनि की जो गति है उसका पाँच गुना ये फाइव मैक के बराबर होता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो दिया गया है कि कम से कम फाइव मैक की गति से उड़ान भरने के लिए गतिशील होते हैं और हमें बताना है कि इनमें से कौन सा कथन सही है। ये जो है हाइपरसोनिक के बारे में दिया गया है। ठीक है, और पहला कथन, दूसरा वाला कथन कहता है कि हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल ठोस ईंधन चालित उच्च गति वाले इंजन द्वारा संचालित होते हैं। ये ठोस ईंधन नहीं होता है, ये लिक्विड होता है। ठीक है, लिक्विड बेस्ड जो है फ्यूल होता है। ठीक है, तो दूसरा वाला कथन भी गलत हो जाता है। और दूसरा वाला कथन अगर गलत हमारा होता है तो यहाँ पे देखिए फाइव मैक की गति से तो ठीक है, पर यहाँ पे जो गैर गतिशील वाली बात दे दिया है इसने, यही चीज़ यहाँ पे गलत कर देता है इस सेंटेंस को। ये गैर गतिशील नहीं, गतिशील होता है, ये मैन्यूवरेबल होता है, तो इसलिए हमारा पहला कथन भी गलत हो जाता है। और दूसरा कथन तो गलत है ही, मैंने बता दिया कि इसमें जो है लिक्विड फ्यूल का प्रयोग किया जाता है। लिक्विड फ्यूल वो क्या होता है, ये हाइड्रोजन को जो है लिक्विफाइड करके जो है इंजन को संचालित किया जाता है, जि, जिसको हम जो है स्क्रैमजेट द्वारा एक तरीके की प्रौद्योगिकी द्वारा एक जो है संचालित संचालित होती है ये।
ठीक है, तो दोनों कथन हमारा गलत होता है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू कहता है कि संगम काल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, और बताना है कि इनमें से कौन सा कथन सही है। पहला है, तोलक्कापियम तमिल व्याकरण का सबसे पुराना संग्रह है, ये बात बिल्कुल सही है। और दूसरा है, इस काल में महिलाओं को अपना जीवन साथी चुनने का अनुमति था, ये भी बात सही है। दोनों बातें बिल्कुल सही हैं, तो हमारा दोनों कथन सही होता है, यानी सी हमारा राइट आंसर हो जाता है। थोड़ी सी और इन्फॉर्मेशन को ऐड ऑन करते हैं। तोलक्कापियम को तमिल साहित्यिक कृति में सबसे पुराना माना जाता है। इसके तीन भाग हैं। व्याकरण से संबंधित एक ग्रंथ होने के साथ साथ इसमें उस समय की राजनीतिक और सामाजिक आर्थिक गतिविधियों की जानकारी मिलती है। पहले दो भाग जो हैं प्राचीन, प्राचीन तमिल भाषा विज्ञान जैसे कि शब्दावली, स्वर विज्ञान, आकृति विज्ञान और वाक्य संरचना से संबंधित है। तीसरा जो खंड है इसमें छंद, अलंकार, काव्य शैलियाँ, विषय जिनको थीम्स बोल सकते हैं, व्यवहार, संहिताएँ, काव्य शैली इत्यादि से संबंधित है। पूरे तोलक्कापियम में 1612 कट्टिराम हैं, जिन्हें एक अर्थ में संस्कृत शुरू संस्कृत सूत्र के अनुरूप जो है कहा जा सकता है। कट्टिराम जो एक तरीके का ये संस्कृत का जो सूत्र होता है उसी के उसी के तरीके का मतलब आप बोल सकते हैं उसी का सिमिलर होता है। तो महिलाओं को सम्मान दिया जाता था, ये बात सही है। उन्हें बौद्धिक गतिविधियों की अनुमति थी। अवैयार, नचेलियर और काकई पांडियार जैसी महिलाओं ने तमिल साहित्य के विकास में योगदान दिया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका सी ऑप्शन जो है राइट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पे चलते हैं। कहता है कि अशोक के अभिलेख निम्नलिखित में से किस भाषा में, भाषा या लिपि में उत्कीर्ण किए गए थे? पहला है प्राकृत, और दूसरा है संस्कृत, और तीसरा है अरामाइक, चौथा है ब्राह्मी और पांचवा है ग्रीक। तो इसमें थोड़ा सा जो है इस क्वेश्चन में थोड़ी सी गलती है, क्योंकि जो अशोक के अभिलेख थे अधिकांश प्राकृतिक भाषा में ही, प्राकृत भाषा में ही थे, जबकि उपमहाद्वीप के जो उत्तर पश्चिम में मिलने वाले शिलालेख थे वो अरामाइक और ग्रीक में थे, ग्रीक में भी थे। तो प्राकृतिक भाषा जो है एक तरीके की संस्कृत का ही अपभ्रंश है। तो लिपि में तो ब्राह्मी भी आ जाएगा इसमें, जो है जो प्राकृतिक भाषा के अधिकांश शिलालेख थे वो ब्राह्मी लिपि में लिखे गए थे। हालाँकि उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिम मिलने वाले जो कुछ शिलालेख थे वो खरोष्टी लिपि में थे। तो अफगानिस्तान में लिखित शिलालेखों के लिए अरामाइक और ग्रीक लिपियों का भी प्रयोग किया गया था। तो इसमें तो सारी बातें जो है, सारी लिपियाँ जो है अशोक के अभिलेख के संदर्भ में सही हैं। तो यहाँ पे जबकि इसने जो है बोला हुआ है कि केवल चार, तो इस संदर्भ में थोड़ी सी इसमें गलती होती है, गलत लग रहा है। ठीक है, आप लोग जो एक बार इसको पता करके बताइएगा कि इसमें से कौन सा ऑप्शन जो है सबसे अप्रोप्रिएट आंसर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पे चलते हैं। थर्टी फोर कहता है कि बामियान बुद्धा के संदर्भ में निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए, क्योंकि बामियान बुद्धा जो है ये अफगानिस्तान में जो है वहाँ पर एक मूर्ति है बुद्ध की, बामियान नामक जगह पे, तो उस वहाँ पर जो है तालिबानियों के द्वारा उसको जो है तोड़ दिया गया था, डिस्ट्रॉय कर दिया गया। तो इसी संदर्भ में जो है ये न्यूज़ में काफ़ी ज़्यादा बना हुआ था, उस इसलिए ये सवाल पूछा गया है। तो हमें बताना है कि इनमें से कौन सा कथन सही है। पहला है मेस ऐनाक नामक पुरातात्विक स्थल लैपिस लाजुली से समृद्ध है। मेस ऐनाक नामक पुरातात्विक स्थल तो है, लेकिन ये लैपिस लाजुली से संबंध समृद्ध नहीं है, ये तांबे से समृद्धित है, ठीक है। और दूसरा है बामियान से संबंधित, तो यानी पहला कथन हमारा गलत हो जाता है। दूसरा है बामियान से संबंधित बुद्ध की सभी प्रतिमाओं की मुद्रा समान है। और तीसरे पे चलते हैं, ये मूर्तियाँ गुप्त, ससैनियन, हेलेनिस्टिक कलात्मक शैलियों के संगम की प्रमुख उदाहरण थी, ठीक है। तो दूसरा कथन जो है हमारा है, ये सभी सभी प्रतिमाओं की मुद्रा समान है, ये बात गलत है। सभी तो मैंने आपको बताया था कि सभी वाला जो भी सेंटेंस होता है वो मोस्टली गलत ही होता है, क्योंकि रोमन ड्रेपरियों में जो है दो अलग अलग मुद्राओं के साथ साथ ये मूर्तियाँ गुप्त, ससैनियन, हेलेनिस्टिक नामक कलात्मक शैलियों के संगम की प्रमुख उदाहरण थी, ठीक है। इसलिए दूसरा कथन गलत होता है। और तीसरा वाला कथन पूरी तरह से सही है, ये ससैनियन, हेलेनिस्टिक कलात्मक शैलियों के संगम की प्रमुख रूप से उदाहरण थी। तो तीसरा कथन सही होता है तो हमारा ऑप्शन जो है बी इसका राइट आंसर हो जाता है, बी इज राइट आंसर. चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पे चलते हैं। थर्टी फाइव कहता है कि निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए और बताइए कि इनमें से कौन सा कथन सही है। पहला है लिथोग्राफ और मुद्रित खंड पांडुलिपियों के उदाहरण हैं। लिथोग्राफ और मुद्रित खंड जो है पांडुलिपियों के उदाहरण नहीं है। पांडुलिपियाँ जो है सैकड़ों विभिन्न भाषाओं और लिपियों में मिलती हैं, इसलिए पहला कथन हमारा गलत हो जाता है। आहत सिक्के आमतौर पर गोलाकार होते थे, ये बात भी गलत है। आहत सिक्के गोलाकार ही नहीं होते थे, आहत सिक्के जो है काफ़ी काफ़ी बड़ी मात्रा में जो है ये अलग-अलग आकृतियों में भी देखे गए हैं। जैसे चौकोर भी हो गया, गोलाकार तो दिया ही है, जो धातुओं की चादरों से काट कर बनाए जाते थे। ये चपटे धातु जो है छोटे गोलाकार टुकड़ों से बने होते थे, ठीक है। इन सिक्कों पर कुछ लिखा हुआ नहीं होता था, बल्कि इन पर जो है कुछ चिन्ह के ठप्पे बनाए जाते थे, इसलिए इन्हें आहत सिक्के ही कहा, कहा जाता था, ठीक है। ये सिक्के महा उपमहाद्वीप के लगभग अधिकांश हिस्सों में ही पाए जाते हैं और ईसा की आरंभिक सदियों तक ये प्रचलन में रहे थे, ठीक है। तो दोस्तों ना, दो पहला कथन दोनों, पहला कथन दूसरा कथन दोनों गलत होता है, तो हमारा ऑप्शन डी जो है इसका राइट आंसर हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स पे चलते हैं। थर्टी सिक्स कहता है कि सूफियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कि इनमें से कौन सा कथन सही है। सूफी एक तरीके का सिलसिला था, एक तरीके के जो धार्मिक प्रवृत्ति के लोग थे जो जिनकी अपनी विचारधारा थी, ठीक है। इसमें लिखा है पहला कथन कि सूफियों ने मुस्लिम धार्मिक विद्वानों द्वारा बनाए गए विस्तृत अनुष्ठानों और आचार संहिता को अस्वीकार नहीं किया था। ये बात गलत है, ये अस्वीकार कर दिया था। जो सूफी मुस्लिम थे वो रहस्यवादी हुआ करते थे। सूफी मुस्लिमों ने, सूफी जो लोग थे उन्होंने मुस्लिम धार्मिक विद्वानों द्वारा जो निर्धारित विशद धर्मकांड कर्मकांड था, उनका आचार संहिता थी, उसको उन्होंने अस्वीकार कर दिया था। वे ईश्वर के साथ ठीक उसी तरह से जुड़े रहना चाहते थे जिस प्रकार एक प्रेमी दुनिया की परवाह किए बिना अपनी प्रियतमा प्रियतमा के साथ जो है जुड़ा रहना चाहता है। तो उस संदर्भ में हमारा पहला पहला कथन गलत होता है। दूसरा है, इन्होंने जिक्र का उपयोग कर प्रशिक्षण के विस्तृत तरीके विकसित किए थे। ये बात सही है, ठीक है, क्योंकि इन्होंने औलिया या पीर की देखरेख में जिक्र मतलब नाम का जाप, चिंतन, समा मतलब गाना, रक्स, नृत्य, नीति चर्चा, सांस पर नियंत्रण इत्यादि के जरिए प्रशिक्षण की विस्तृत रीतियों का विकास किया था। इस प्रकार आध्यात्मिक सूफी उस्तादों की पीढ़ियों सिलसिलाओं का प्रादुर्भाव हुआ, जिनमें से हर एक सिलसिला जो है निर्देशों व धार्मिक क्रियाओं का थोड़ा बहुत अलग तरीका अपनाया करते थे। तो दूसरा कथन तो सही है। तीसरा कथन कहता है कि बारहवीं शताब्दी के बाद मध्य एशिया से आने वाले सूफी बड़ी संख्या में हिंदुस्तान में ही बस गए थे। ये बात गलत है। अभी मैं बताता हूँ कि ये गलत क्यों है। चौथा कथन भी चाहते हैं, सूफी संतों ने अपनी सभाओं का आयोजन अपने खानकाहों या धर्मशालाओं में किया था। ये बात बिल्कुल सही है। तीसरा कथन गलत क्यों है? तीसरा कथन गलत इसलिए है क्योंकि ग्यारहवीं शताब्दी से अनेक सूफी जन जो है मध्य एशिया से आकर हिंदुस्तान में बसने लग गए थे। दिल्ली सल्तनत की स्थापना के साथ यह जो है यह प्रक्रिया उस समय और भी मजबूत हो गई थी जब उपमहाद्वीप में आ, सब जगह बड़े बड़े अनेक सूफी केंद्र जो है विकसित हो गए थे। चिश्ती सिलसिला इन सभी सिलसिलाओं में से सबसे अधिक प्रभावशाली सिलसिला था। ठीक है, अब आपको समझ में आ गया होगा कि तीसरा कथन क्यों गलत है, क्योंकि ग्यारहवीं शताब्दी की बात कर रहा है जबकि यहाँ पे बारहवीं शताब्दी लिखा हुआ है, इसलिए गलत हो जाता है। ठीक है, और चौथा कथन सही है, बता दिया मैंने आपको। तो हमारा ऑप्शन डी बी जो है दूसरा और चौथा सही है, दूसरा और चौथा सही होते ही हमारा ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर हो जाता है। थोड़े से और बातों को ऐड ऑन करते हैं। इसमें जो है औलियाओं की एक लंबी परंपरा हुआ करती थी, जैसे अजमेर के ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह आप सभी लोगों को पता होगा, दिल्ली के कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, पंजाब के बाबा फरीद, दिल्ली के ख्वाजा मोइनुद्दीन, ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया और गुलबर्ग के बंदा नवाज घिसुदराज। ठीक है, ये सब लोग जो है इसी सिलसिले से जुड़े हुए व्यक्ति थे।
सूफी संत थे। सूफी संत अपने खानकाहों में विशेष बैठकों का आयोजन किया करते थे, जहाँ सभी प्रकार के भक्तगण, जिनमें शाही घरानों के लोग जो है अभिजात और अभिजात मतलब काफ़ी एलिट क्लास जो है, और आम लोग भी शामिल होते थे, इन खानकाहों में आते थे और ये आध्यात्मिक विषयों पर चर्चा किया करते थे और अपनी दुनियादारी की समस्याओं को सुलझाने के लिए संतों से आशीर्वाद मांगते थे और संगीत और नृत्य के जलसों में शामिल होकर चले जाते थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन पे चलते हैं। थर्टी सेवन कहता है कि निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए और बताइए कि इनमें से कौन सा कथन सही है। पहला कथन है, वर्ष 1921 का मालाबार विद्रोह ब्रिटिश शासकों और स्थानीय हिंदू जमींदारों के खिलाफ होने वाला मुस्लिम किसानों का एक विद्रोह था। और दूसरा है कथन, मालाबार विद्रोह को धार्मिक विद्रोह के रूप में भी जाना वर्णित किया गया है। तीसरा है, मोपला मोपला मुख्य रूप से दक्षिण केरल में रहते थे। पहला कथन जो है 1921 का मालाबार विद्रोह ब्रिटिश शासकों और स्थानीय हिंदू जमींदारों के खिलाफ होने वाला मुस्लिम किसान विद्रोह था, ये बात सही है। दूसरा है, मालाबार विद्रोह को धार्मिक विद्रोह के रूप में भी जाना जाता है। ये धार्मिक विद्रोह नहीं, ये किसान विद्रोह के रूप में जो है वर्णित था। ठीक है। तीसरा कथन है, मोपला मुख्य रूप से दक्षिण केरल में रहते थे। ये दक्षिण केरल में नहीं, ये मालाबार तट वाले हिस्से में रहते थे, जो उत्तरी केरल का हिस्सा है। ठीक है, मालाबार लिख देता हूँ यहाँ पे मैं, मालाबार। ठीक है, तो पहला कथन हमारा सही है, दूसरा वाला गलत है, तीसरा भी गलत है। तो पहला कथन सही है तो हमारा ऑप्शन ए जो है इसका राइट आंसर हो जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पे चलते हैं। थर्टी एट कहता है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कि इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है। पहला कथन है, मुगल दरबार के इतिहास को तुर्की भाषा में लिखा गया था। अब मुगल दरबार के बारे में थोड़ा सा जानते हैं हम। मुगल दरबार जो है इसका इतिहास फारसी भाषा में लिखा गया था। दिल्ली के सुल्तानों के काल में उत्तर का जो भारतीय भाषाओं का जो विशेषकर वाला हिस्सा था वो हिंदवी और इसकी क्षेत्रीय भाषाओं के साथ फारसी दरबार के साथ जो है फारसी दरबार और साहित्यिक रचनाओं की भाषा के रूप में खूब पुष्पित और पल्लवित हुआ था। चूँकि मुंग जो मुग़ल थे वो चगताई मूल के थे, इसलिए उनकी तुर्की उनकी मातृभाषा थी। तो इस इनके पहले शासक बाबर ने कविताएँ और अपने संस्मरण इसी भाषा में लिखे थे, इसलिए पहला कथन हमारा गलत हो जाता है, क्योंकि ये पहला जो इतिहास था इसका वो फारसी भाषा में लिखा गया था। और दूसरा कथन है, मुगल भारत की सभी पुस्तकें पांडुलिपियों में ही पांडुलिपियों के रूप में मौजूद थीं। ये बात सही है।
क्योंकि जो है मुगल भारत की सभी पुस्तकें हाथ से लिखी जाती थी, यानी और हाथ से लिखे जाने के कारण इनको पांडुलिपि ही बोला जाता था। पांडुलिपि रचना का मुख्य केंद्र जो है शाही किताबखाना था। हालाँकि किताबखाना जो है शब्द पुस्तकालय के रूप में अनुवादित किया जा सकता है। यह दरअसल एक लिपि घर था, अर्थात जहाँ जो है बादशाह की पांडुलिपियों का संग्रह किया जाता था तथा नई पांडुलिपियों की रचना की जाती थी। ठीक है, और हमें बताना है कि इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है, तो हमारा पहला कथन ही है जो गलत है। ठीक है, थोड़ा सा और अपनी इन्फॉर्मेशन ऐड ऑन करते हैं। अगर अकबरनामा जैसे मुगल इतिहास फारसी में लिखे गए थे, जबकि अन्य जैसे बाबर के संस्मरणों का बाबरनामा के नाम से तुर्की से फारसी में अनुवाद किया गया था। मुगल बादशाहों ने महाभारत और रामायण जैसे संस्कृत ग्रंथों को फारसी अनुवादित किए जाने का आदेश दिया। महाभारत का अनुवाद रज़मनामा यानी युद्धों की पुस्तक के रूप में किया गया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, थर्टी नाइन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन कहता है कि उत्तरी काले चमकदार पात्र N B P W, N B P W का मतलब है नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर के संदर्भ में हमें बताना है कि इनमें से कौन सा कथन सही है। पहला है N N B P W कठोर चाक निर्मित धातु की तरह दिखने वाले चमकदार काली सतह वाले पात्र थे। और दूसरा है एन बी डब्ल्यू चरण प्रथम शहरीकरण से संबंधित है। देखिए पहला कथन सही है, दूसरा वाला गलत है। ठीक है, अब दूसरा गलत क्यों मैं आपको बताता हूँ। अभी पहला तीसरा पढ़ लेते हैं। N B P W Sanskrit भारतीय उपमहाद्वीप में लौह प्रौद्योगिकी के उपयोग के काल से संबंधित है। तीसरा कथन भी हमारा सही है। अब दूसरा वाला गलत इसलिए है क्योंकि एन बी पी डब्ल्यू चरण जो है द्वितीय चरण का द्वितीय शहरी शहरीकरण से संबंधित है, प्रथम शहरीकरण नहीं, जो इस अवधि के आवास प्रतिरूप, रहन सहन, सिक्कों, कृषि और पशुपालन, कला, वास्तुकला, व्यापार गतिविधियों में परिलक्षित होता है। मानव जनसंख्या में होने वाली उल्लेखनीय वृद्धि जो है बड़ी बस्तियों के पास विकसित होने वाली छोटी बस्तियों की वृद्धि में प्रकट होती है। ठीक है, तो इसका पहला और तीसरा कथन सही होता है, तो हमारा ऑप्शन सी जो है इसका राइट आंसर हो जाता है। ठीक है, <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number thirty, question number forty बोलता है कि थेयम एक प्रसिद्ध आनुष्ठानिक कला रूप है। इसको तो आप लोग याद रखना पड़ेगा, तो मैं आपको बता देता हूँ। ये जो है उत्तरी केरल का आनुष्ठानिक कला रूप है, तो इसका ऑप्शन ए जो है सही हो जाता है। थोड़ा सा और अपनी जानकारी को बढ़ाते हैं। थेयम जो एक प्रसिद्ध आनुष्ठानिक कला है, इसकी उत्पत्ति उत्तरी केरल में हुई थी। इसमें नृत्य, माइम और संगीत शामिल होते हैं। यह उन प्राचीन आदिवासियों की मान्यताओं को प्रमुखता देता है जिन्होंने गाय नायकों की पूजा और अपने पूर्वजों की आत्माओं को बहुत महत्व दिया था। इसमें चेंडा, एलाथलम, कुरुम कुजल, विक्कू चेंडा जैसे संगीत वाद्य यंत्रों के साथ औपचारिक नृत्य किया जाता है। 400 से अधिक अलग अलग थेयम हैं, जिनमें से प्रत्येक का अपना संगीत और शैली और नृत्य कला है। इनमें से प्रमुख है रक्त चामुंडी, कारी चामुंडी, वायनाडु, गुलिकन इत्यादि, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन पे चलते हैं। फोर्टी वन बोलता है कि निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए और बताइए कि इनमें से कौन सा कथन सही है। पहला कथन है, कीमतों को नियंत्रित करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली में विभिन्न वस्तुओं के लिए तीन अलग अलग बाजार स्थापित किए थे। ये बात सही है। दूसरा है, अलाउद्दीन खिलजी ने अपने सैनिकों के वेतन को इक्ता के बजाय नगद में दिया था। ये भी बात सही है, ठीक है। तीसरा है, मोहम्मद बिन तुगलक ने कृषि के विकास के लिए दीवान कोह नामक एक नया विभाग स्थापित किया था। ये बात आप लोग याद रखिएगा, ये बात भी सही है। तीस चौथा है, मोहम्मद बिन तुगलक ने तांबे के सिक्के के स्थान पर चांदी का सिक्का चलाया। ये बात गलत है, क्योंकि ये आपस में सेंटेंस जो है एक्सचेंज हो गया है। मोहम्मद बिन तुगलक ने चांदी के सिक्के के स्थान पर तांबे का सिक्का चलाया, न कि तांबे के स्थान पर चांदी का, ठीक है। चांदी वाले सिक्के के स्थान पर तांबे का सिक्का चलाया, इसीलिए हमारा ये चौथा वाला कथन गलत होता है। तो हमारा ऑप्शन डी जो है इसका राइट आंसर हो जाता है, ठीक है। थोड़ा सा और अगर अपनी इन्फॉर्मेशन को ऐड ऑन करते हैं हम, तो अलाउद्दीन खिलजी जो है ये कीमतों को नियंत्रित करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने तीन अलग अलग तरीके के बाज़ार स्थापित किए थे। एक थी अनाज अनाज बाज़ार, जैसे उसको मंडी, कपड़ा बाज़ार को सराय या आदिल, और घोड़ों और दासों और मवेशियों आदि के लिए दूसरे बाज़ार हुआ करते थे। इनके क्रियान्वयन को सुनिश्चित करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने एक अधीक्षक, जिसके सहना ए मंडी बोला बोला जाता था, नियुक्त किया करता था, जिसकी सहायता एक खुफिया अधिकारी द्वारा की जाती थी, ठीक है। और मोहम्मद बिन तुगलक जो है ये कई नीतियों को अपनाने वाले काफ़ी नवाचारी था। इसने जो है कृषि के विकास के लिए नए विभाग की स्थापना की थी, जिसे दीवाने को कहा जाता था। इसके, इसमें जो है किसानों को खेती के लिए बीज की व्यवस्था करने में मदद करने के लिए वित्तीय सहायता दी जाती थी। फसल अगर खराब हो जाया करती थी तो उस परिस्थिति में उन्हें कर्ज भी दे दिया जाता था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू पे चलते हैं। फोर्टी टू कहता है कि निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए और बताइए कि कौन सा कथन इसमें कौन से कितने युग्म सही सम्मिलित हैं। पुस्तकें दी गई हैं और उनके सामने उनके लेखकों का नाम दिया गया। हमें बताना है कि इनमें से कौन सा जो है जोड़ा सही है। पहला है किताबुल हिंद, इसके सामने लिखा गया है इब्न बतूता। किताबुल हिंद की रचना जो है अलबरूनी द्वारा की गई थी, ये इब्न बतूता नहीं था, ये अलबरूनी, ठीक है। दूसरा है रिहला अलबरूनी, रिहला जो है इब्न बतूता द्वारा, ये अलबरूनी नहीं, ये इब्न बतूता, इब्न बतूता द्वारा जो है रचा गया था। और तीसरा है, यानी ये गलत है, ये भी गलत है, अकबरनामा अबुल फजल, ये बात सही है। बादशाहनामा अब्दुल अहमद लाहौरी, ये बात सही है। तो दो युग्म हमारे सही हैं, तो हमारा बी इसका जो है राइट आंसर हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री पे चलते हैं। फोर्टी थ्री कहता है कि पाल दाधव वाव नरसंहार 1922 में किस राज्य में हुआ था? ये तो एक तरीके का फैक्ट है, इसके, इसे आपको याद रखना पड़ेगा, तभी आप इसको सही मार्क कर पाएंगे। तो मैं बता देता हूँ, इसका आंसर सी है, यानी गुजरात पाल दाधव नरसंहार 1922 से संबंधित है। थोड़ा सा और बताते हैं, पाल दाधव नरसंहार जो है 1922 में गुजरात के साबरकांठा जिले के पाल चितरिया और दधव गांव में हुआ था और उसी के नाम पे ही इनका नाम पाल दधव वाव नरसंहार दिया गया है। उस दिन आमलकी एकादशी थी, जो आदिवासियों का एक प्रमुख प्रमुख त्यौहार हुआ करता था, जो होली से ठीक पहले मनाया जाता था। मोतीलाल तेजावत के नेतृत्व में एक ही आंदोलन के हिस्से के रूप में पाल दाद पाल दाधवाव और चितरिया के ग्रामीण गांव के लोग जो है हियर नदी के तट पर एकत्रित हुए थे। यह आंदोलन अंग्रेजों और सामंतों द्वारा किसानों पर लगाए गए भू राजस्व के विरोध में था। ठीक है, एकाकी आंदोलन में योग, योगदान के लिए इनको जो है मोतीलाल तेजावत को याद किया जाता है। ठीक है, इसको याद रखिएगा आप लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर पे चलते हैं। फोर्टी फोर कहता है कि निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए और बताइए कि इनमें से कौन सा कथन सही है। पहला है, किसी मनसबदार का पद और उसका वेतन उसकी जात से स्वतंत्र होते थे। ये बात गलत है। किसी मनसबदार का पद और उसका वेतन जो है किसी निर्धार इसका निर्धारण जो है जात की संख्या पर निर्धारित किया जाता था। जात की संख्या जो होती थी उसी के आधार पर किसी मनसबदार का पद और उसका वेतन निर्धारित किया जाता था। तो पहला कथन गलत है। दूसरा है, पांच भागों में लिखे गए अबुल फजल के अकबरनामा का प्रत्येक भाग एक विशिष्ट पहलू से संबंधित था। दूसरा कथन भी गलत है। अब गलत क्यों है? क्योंकि अबुल फजल ने जो अकबर के शासनकाल का इतिहास जो है तीन भागों में लिखा था, जिसका शीर्षक अकबरनामा हुआ करता था। पहला भाग जो है अकबर के पूर्वजों से संबंधित है। दूसरा भाग अकबर जो है यहाँ पे तीन, यहाँ पे जो है लिखा गया है पांच भाग, तो इसलिए गलत हो जाता है, जब जबकि ये जो है तीन भाग हैं टोटल। तो पहला भाग जो है अंग्रेजों के पूर्वजों से संबंधित है और दूसरा अकबर के शासनकाल की घटनाओं का विवरण देता है और जो तीसरा वाला भाग है वो आईन अकबरी है। ठीक है, इसमें अकबर के प्रशासन, घराने, सेना, राजस्व, साम्राज्य के भूगोल का ब्यौरा मिलता है। इसमें समकालीन भारत के लोगों की परंपराओं और संस्कृतियों का भी विस्तृत वर्णन किया गया है। आईन अकबरी का सबसे रोचक आयाम यह है कि विविध प्रकार की चीज़ों और फसलों, पैदावार, कीमतों इत्यादि का वर्णन इसमें मिलता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव कहता है कि हम्पी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कि इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है।
पहला कथन है, हम्पी कृष्ण तुंगभद्रा बेसिन में स्थित है, ये बात तो सही है। और दूसरा है, महानवमी त्यौहार हम्पी में मनाए जाने वाले सबसे प्रमुख त्योहारों में से एक था, ये भी बात सही है। विजय विट्ठल मंदिर का निर्माण पंद्रहवीं शताब्दी में राजा देवराय प्रथम ने करवाया था, ये बात यहीं गलत हो जाती है क्योंकि राजा देवराय प्रथम नहीं, ये राजा देवराय द्वितीय के द्वारा विजय विट्ठल मंदिर का निर्माण किया गया था। और हमें बताना कि इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है, तो हमारा ऑप्शन बी इसका जो हो जाता है राइट आंसर। ओके, थोड़ा सा अगर और हम अगर अपने इन्फॉर्मेशन को ऐड ऑन करें तो क्या था कि हम्पी नगर जो है कृष्णा और तुंगभद्रा नदियों की घाटियों में स्थित है। ये विजयनगर साम्राज्य का सबसे प्रमुख केंद्र स्थल था। यहाँ पर हम हम्पी का जो शानदार खंडहर है, इससे पता चलता है कि उस शहर की किलेबंदी बहुत ही हाई क्वालिटी की थी। हाई, ठीक है, किले की दीवारों के निर्माण में कहीं भी गारे चूने जैसे किसी भी जोड़ने वाले मसाले का प्रयोग नहीं किया गया था और शिलाखंडों को आपस में गूंथ कर फंसा कर बनाया गया था। महानवमी पर जो आज दक्षिण में नवरात्रि और नवरात्रि पर्व कहलाता है, उन दिनों में हम्पी में एक अत्यंत महत्वपूर्ण पर्व माना जाता था। जो विजय विट्ठल मंदिर था वो हम्पी के सबसे बड़े और सबसे शानदार मंदिरों में से एक है। यानी आप ये हम मान सकते हैं कि हम्पी में जो मंदिर हैं उनमें विजय विट्ठल मंदिर जो है सबसे शानदार मंदिरों में जो है गणन किया जाता है। इन इस यह जो है तुंगभद्रा नदी के तट पर ही स्थित है। इसका निर्माण कृष्णदेवराय द्वितीय द्वारा किया गया था। ठीक है, मैंने आपको बता ही दिया है, राजा देवराय द्वितीय द्वारा किया गया था, जिसे कृष्णदेवराय भी बोला जाता था। ठीक है, जिसे कृष्णदेवराय द्वारा विस्तारित किया गया। सॉरी, कृष्णदेवराय कहा नहीं जाता था, कृष्णदेवराय द्वारा जो है इनको विस्तारित किया गया था। यानी राजा देवराय द्वितीय दूसरे राजा थे और कृष्णदेवराय जो थे वो दूसरे राजा थे। ठीक है, यह मंदिर भगवान विष्णु के अवतार भगवान विट्ठल को समर्पित है। यह हम्पी की वास्तुकलाओं में सबसे भव्य है। इसे वास्तुकला की द्रविड़ शैली में बनाया गया था। इसमें शुरू में बंद और घिरा हुआ मंडप था और बाद में इसे कृष्णदेवराय द्वारा खुला मंडप से जोड़ दिया गया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स पे चलते हैं। फोर्टी सिक्स कहता है कि रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन तकनीक, जिसे आर एफ आई डी बोला जाता है, के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है और सही उत्तर भी हमें चुनाव करना है। यह एक प्रकार की वायरलेस ट्रैकिंग प्रणाली है जिसमें टैग और रीडर शामिल होते हैं। ये बात सही है। आर एफ आई डी सक्रिय आर एफ आई डी को रीडर द्वारा संचरित विद्युत चुंबकीय ऊर्जा का प्रयोग करके सक्रिय किया जाता है। ये सक्रिय आर आई डी, सक्रिय आर एफ आई डी नहीं है, ये निष्क्रिय आर एफ आई डी के बारे में सत्य है।
ठीक है, तो इसलिए हमारा दूसरा वाला कथन गलत हो जाता है। और निष्क्रिय टैग की तुलना में सक्रिय टैग की रीड रेंज लगभग 300 फीट अधिक होती है, ये बात सही है। तो पहला कथन सही होता है और तीसरा कथन सही होता है, तो हमारा ऑप्शन जो है सी इसका राइट आंसर हो जाता है। ठीक है, थोड़ा सा और इन्फॉर्मेशन अपनी और एड ऑन करते हैं। आर एफ आई डी जिसको रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन टेक्नोलॉजी के रूप में जाना जाता है, यह एक तरीके की वायरलेस टेक्नोलॉजी है जिसमें टैग और रीडर शामिल होते हैं। इसमें रेडियो वेव्स का उपयोग करके वस्तुओं और लोगों तथा उनके उपकरण जिन्हें हाथ से पकड़ा जा सकता है या खंभों, इमारतों जैसी स्थिर स्थिति में रखा जा सकता है और उसके आसपास की जानकारी को प्रेक्षक तक पहुंचाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। टैग में इनक्रिप्टेड जानकारी, सीरियल नंबर, संक्षिप्त विवरण शामिल हो सकते हैं। इसमें हाई मेमोरी टैग भी शामिल होती है। आर एफ आई डी जो है दो तरीके के होते हैं, एक सक्रिय होता है, एक निष्क्रिय होता है। जो सक्रिय आर एफ आई डी होता है उसमें स्वयं की शक्ति स्रोत जैसे बैटरी का उपयोग किया जाता है। सक्रिय टैग बीकन की तरह प्रत्येक कुछ सेकेंडों में जानकारी भेज सकते हैं और रीडर की निकटता में होने से यह सक्रिय हो सकते हैं। और दूसरी ओर जो आर एफ, निष्क्रिय आर एफ आई डी होती है, यह विद्युत चुंबकीय ऊर्जा का उपयोग करके रीडर के माध्यम से सक्रिय किया जाता, किया जा सकता है। रीडर तक सूचना वापस भेजने के लिए टैग के लिए यह ऊर्जा पर्याप्त होती है। ठीक है, निष्क्रिय टैग की तुलना में सक्रिय टैग की रेंज जो है लगभग 300 फीट अधिक होती है। आर एफ आई डी tag में कई अलग-अलग तरीके की आवृत्तियों पर रेडियो वेव्स का उपयोग करके रीडर तक संदेश भेजने के लिए किया जाता है। ठीक है, रेडियो वेव्स के रूप में जो है टैगों द्वारा भेजे गए संदेश को डेटा में अनुवादित किया जाता है और होस्ट जो कंप्यूटर सिस्टम होता है इसका विश्लेषण करता है। ठीक है, वर्तमान देश, वर्तमान में जो देश भर में टोल, जो टोल का भुगतान करने के लिए जो है इसका उपयोग काफ़ी तेज़ी से किया जा रहा है, जिसके फास्टैग भी बोलते हैं हम। ठीक है, इसमें आर एफ आई डी technology का ही प्रयोग किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन पे चलते हैं। फोर्टी सेवन कहता है कि मुगल दरबार के संदर्भ में बताइए कि इनमें से कौन सा कथन सही है। पहला है कॉर्निश औपचारिक अभिवादन का एक ऐसा तरीका था जिसे दरबारी अपने बाएं हाथ को हथेली को छाती के विपरीत रखकर सिर झुकाते थे। ये बात गलत है। गलत इसलिए है क्योंकि कॉर्निश औपचारिक अभिवादन का एक ऐसा तरीका था जिसमें दरबारी दाएँ हाथ की तलह तलहटी को यानी हथेली हथेली को ललाट पर रखकर आगे की ओर सिर झुका देते। यह इस बात का प्रतीक था कि कॉर्निश करने वाला व्यक्ति अपने इंद्रिय और मन के स्थल को हाथ लगाते हुए झुककर विनम्रता के साथ शाही दरबार में अपने को प्रस्तुत कर रहा है, जबकि यहाँ पे बाएँ हाथ की बात की गई है, इसलिए गलत हो जाता है। दूसरा है तस्लीम का तात्पर्य समर्पण से था, ये बात सही है।
क्योंकि अभिवादन का चाहर तस्लीम तरीका जो है दाएँ हाथ को ज़मीन पर रखने से शुरू होता है। इसमें तलहटी ऊपर की ओर होती है, या तलहटी मतलब हथेली जो है के ऊपर होती है। इसके हाथ, इसके बाद जो है हाथ को धीरे धीरे ऊपर उठाते हुए व्यक्ति खड़ा होता है और अपने हथेलियों को सिर के ऊपर रखता है। ऐसी तस्लीम चार बार की जाती है, ठीक है। और तस्लीम का शाब्दिक अर्थ जो है आत्मनिवेदन होता है। तो इसका ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट पे चलते हैं। फोर्टी एट कहता है कि निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए और बताइए कि इनमें से कौन सा कथन सही है। पहला है सिंट्ज एक मुद्रित सूती वस्त्र है, ये सही है। दूसरा है बंडाना गर्दन सिर के लिए किसी भी चमकीले वाले मुद्रित स्कार्फ को संदर्भित करता है, ये भी बात सही है। वर्ष अठारह सौ चौवन भारत को पहली कपास मिल मुंबई में कताई मिल के रूप में स्थापित की गई थी, ये बात भी सही है। यानी तीनों कथन सही है, तो हमारा डी इसका जो है राइट आंसर हो जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, इसमें पूछता है कि नया खोजा गया जीवाश्म स्लिप्स सिलिप्सी मोपिडो बाइडेनी संबंधित है, ये मोलस्का से संबंधित है। इसे तो आप लोग जो है एक तरीके का फैक्ट ही है, ये न्यूज़ में रहा होगा ये, इसलिए जो है इसके बारे में पूछा गया है। तो सिलिप्सी मोपिडो जो है बाइडेनी ये एक तरीके का मोलस्क है, तो हमारा डी इसका सही आंसर हो जाता है। मोंटाना के मिसिसिपियन बियर गुल्च लेगर स्टेट के जीवाश्म में एक ग्लैडियस और दस मजबूत भुजाएँ और द्विस्तरीय पंक्तियाँ मौजूद हैं। सिलिप्सिडी बाइडेनी को जो है आज साधारण रूप से अच्छी तरह से संबंधित संरक्षित वैम्पायर रोपायर वर्ग के जो जिसे मोलस्का के रूप में वर्णित किया गया है के रूप में जाना जाता है। शोधकर्ताओं ने एक नए खोजे गए जीवाश्म वैम्पायर स्क्विड का नाम जो है बाइडेन के नाम पर रखा है, इसलिए इसका नाम जो है स्लिप्सी सिलिप्सी मोपिडो बाइडेनी बोला गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी कहता है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कि इनमें से कौन सा कथन सही है। संविधान सभा के अधिकांश सदस्य कांग्रेस पार्टी से थे, ये बात सही है। आपने अगर पॉलिटिकल साइंस अच्छे से पढ़ाई करी होगी तो आपको आसानी से इसको सही तरीके से टिक कर सकते हो आप। दूसरा है संविधान सभा की अध्यक्षता डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने की थी, ये बात भी सही है। बाला बयालीसवीं संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा पाँच विषयों को समवर्ती सूची से हटाकर राज्य सूची में स्थानांतरित कर दिया गया था। यहीं पर ये बात जो है गलत हो जाती है, क्योंकि बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर वाला जो था उसमें पाँच विषयों को राज्य सूची से समवर्ती सूची में किया गया था, न कि समवर्ती सूची से राज्य सूची में। ये एक दूसरे को एक्सचेंज करके अगर हम इसको चाहें तो ये बात सही हो सकती है। ठीक है, इसलिए तीसरा कथन गलत हो जाता है।
तो पहला और दूसरा सही होता है, हमारा ऑप्शन ए जो है इसका राइट आंसर हो जाता है। चलिए आज हमने पचास क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं, बाकी के पच्चीस क्वेश्चन यानी पचहत्तर तक का सफ़र हम अगले वीडियो में करेंगे। आप लोग जो है बाकी जो पहले पार्ट और पहला पार्ट बना हुआ है इसका, आप लोग जो है Playlist में जा कर के एक बार चेकआउट कर लीजिएगा और सारे वीडियोस देख डालिएगा, पहले टेस्ट और दूसरे टेस्ट के भी, ठीक है। आपको काफ़ी ज़्यादा जो है फ़ायदेमंद होने वाला है ये आने वाले टाइम में, आपका जो भी प्रीलिम्स का एग्ज़ाम है और भी जो भी एग्ज़ाम्स हो रहे हैं, जो भी Competitive Exams हो रहे हैं, उनमें काफ़ी ज़्यादा जो है लाभदायक सिद्ध होने वाला है। पहली बात तो आप लोगों की एक चीज़ बता दूं मैं कि ये जो मैं टेस्ट आप लोगों को प्रोवाइड करा रहा हूँ, ये टेस्ट जो है दृष्टि IAS द्वारा जो है Paid Test के रूप में मौजूद है, यानी मैंने जो है टेस्ट वहाँ पर पे करके जो है टेस्ट लिया हुआ है और मैं टेस्ट देने जाता हूँ। तो आपको जो है फ्री में ये चीज़ें अवेलेबल कराई जा रही हैं, तो आप इसका फ़ायदा उठाइए, ठीक है। बाकी आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।